नमस्कार दोस्तों, Aviral Times news channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मैं हूं सोनाक्षी दीक्षित। हिंदू धर्म के तीर्थ स्थलों में से एक है केदारनाथ, भगवान शिव का मंदिर, जहां भक्तों की हमेशा भीड़ उमड़ती है। दोस्तों, आज हम आपके लिए इसी मंदिर से जुड़े कुछ रोचक तथ्य लेकर आए हैं, जो आपको यकीनन हैरान कर देंगे। ये कोई पौराणिक कथा नहीं, बल्कि Wadia Institute of Himalayan Geology Dehradun के द्वारा रिसर्च हुआ एक फैक्ट है। इस इंस्टीट्यूट की एक रिपोर्ट के अनुसार केदारनाथ मंदिर तेरह चौदहवीं सदी के बीच जो छोटा हिमयुग आया था, उसमें पूरी तरह से बर्फ में दबा रहा था, जिसके बावजूद इस मंदिर पर कोई आंच नहीं आई, क्योंकि इसकी रक्षा के लिए महादेव हमेशा मौजूद रहे हैं। पौराणिक कथाओं के अनुसार केदारनाथ की कथा महाभारत के युग से शुरू होती है, जब पांडव कुरुक्षेत्र की लड़ाई में किए गए पापों का प्रायश्चित करने भगवान शिव को ढूंढने निकले थे, तब शिव उनसे छुप गए थे। शिव ने अपना रूप बदलकर एक बैल का रूप धारण कर लिया था और उत्तराखंड में छुप गए थे। जहां वो छुपे थे उस जगह को गुप्त काशी कहा जाता है। पांडव काशी से होते हुए उत्तराखंड पहुंचे थे और वहां किसी तरह भीम ने भगवान शिव को खोज निकाला था। भगवान शिव जो बैल बने हुए थे वो जमीन के अंदरूनी भाग में छिप गए, लेकिन उनकी पूंछ और उनका कूबड़ दिख रहा था। भीम जो पांडवों में सबसे बलशाली थे, उन्होंने पूंछ से पकड़कर बैल को निकालने की कोशिश की। इसी द्वंद्व में उसका सिर जाकर नेपाल के डोलेश्वर महादेव में जाकर गिरा और उस बैल का कूबड़ एक शिवलिंग के तौर पर स्थापित हो गया। इसी कड़ी में पहाड़ के दो हिस्से भी हो गए, जिन्हें अब नर और नारायण के नाम से जाना जाता है। और यही कारण माना जाता है कि केदारनाथ का शिवलिंग तिकोने आकार में है। वो आम शिवलिंग की तरह नहीं दिखता, बाकी सभी शिवलिंग से भिन्न दिखता है। दरअसल इसकी कहानी भी भगवान शिव के रूप से जुड़ी हुई है। पौराणिक कथाओं के अनुसार असुरों से बचने के लिए देवताओं ने भोलेनाथ से खूब प्रार्थना की थी। इसी कारण भगवान शिव बैल के रूप में अवतारित हुए। इस बैल का नाम था कोडारम, जो असुरों का विनाश करने की ताकत रखता था। इसी बैल के सींग और खुरों से असुरों का सर्वनाश महादेव के अवतारित रूप द्वारा हुआ था, जिन्हें भगवान शिव ने मंदाकिनी नदी में फेंक दिया था। केदारनाथ नाम कोडारम नाम से ही लिया गया है। धन्यवाद।